Hello everyone, myself Sudhir Kumar, Sudhir sir official YouTube channel पे आप लोगों का स्वागत है। हम लोग पिनेकल की बहुत ही पॉपुलर बुक 6800 प्लस tcs mcq की 5th edition बुक की वीडियो सॉल्यूशन कर रहे थे, जिसमें हमने percentage टॉपिक स्टार्ट किया था, जिसमें percentage टॉपिक में हमने वन क्वेश्चन से लेकर के 250 क्वेश्चन तक ऑलरेडी फिनिश कर चुके हैं। यहाँ तक ऑलरेडी हमारा फिनिश हो चुका है। आज के सेशन में हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 251 से। आज से आपको पर डे आपको Pdf Notes भी मिलेगा। Pdf Notes, Pdf Notes कैसे आपको मिल पाएगा वो मैं बता देता हूं। उसके लिए आप telegram channel ज्वाइन कर लो। telegram channel ज्वाइन कर लो। telegram channel कैसे ज्वाइन करोगे, इसकी जो लिंक है telegram channel की वो आपको वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में भी दिया जाता है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी। वहां से क्लिक करके ज्वाइन कर लोगे तो आज से आपको Pdf Notes भी मिलना शुरू हो जाएगा। दूसरी बात, कोई भी इंफॉर्मेशन भी देनी होती है तो आपको मैं यहीं पे देता हूं telegram channel पे। तो इसके दोनों एडवांटेज है कि वीडियो कब आएगी वो आपको वहां पे बताया जाता है। चलिए अब टाइम पास नहीं करेंगे, डायरेक्टली हम क्वेश्चंस पे आएंगे। क्या कहा गया, a fruit seller initially had M K G apple. एक फ्रूट सेलर के पास कितने केजी एप्पल थे, M KG. He sold 56 percent of the apple to the customer. उसने क्या किया, 56% उसने कस्टमर को बेच दिया आगे। एंड वाज स्टिल इतना केजी एप्पल लेफ्ट, अभी भी उसके पास बचा हुआ कितना है, 110 KG. What is the value of M. मान लो उसके पास एम केजी टोटल एप्पल थे, उसका उसने 56% बेच दिया। 100 माइनस 56 कितना बचा, 44% अभी भी बचा हुआ है। इस बचे हुआ, इधर का बचा हुआ और एक्चुअल में बचा हुआ अमाउंट है कितना, क्वेश्चन में कितना केजी, यानी अमाउंट नहीं बल्कि कितना वेट है, 110 केजी। 4 से कैंसिल करोगे, ध्यान से देखो, 11 से कर लो, 11 से 10, 11 से 4, 4 से इसको कैंसिल करोगे यानी 25, तो m की वैल्यू कितनी आ गई, 25 इंटू दस यानी 250। ये हो गया आंसर। कौन सा आंसर, देखो ध्यान से, option number A correct answer हो जाएगा। मैं यहां पे इसको हाईलाइट कर देता हूं। आज के बाद आपको नोट्स भी मिलना शुरू हो जाएगा, तो बेटर आपको नोट्स भी मिल जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो क्या दिया गया क्वेश्चन, ध्यान से देखोगे स्क्रीन पे क्या कहा गया है। मीना जो है इंग्लैंड के खिलाफ कितना स्कोर करती है, 303 रन, राइट। उसके बाद उसने क्या की, जो बाउंड्री मारी है 32 4 मारी है और 4 6 मारी है। आगे what approximate percent the total run were scored by Meena by running between wickets, यानी उसने दौड़ करके कितना रन लगाई है। ध्यान से देखो, एक चौवा यानी एक चार रन मारोगे तो सॉरी एक बाउंड्री मारोगे 4 तो आपको 4 रन मिलेंगे, तो 32 हमने 32 4 बाउंड्री मारे तो रन कितना हो जाएगा इतना, प्लस एक सिक्स में कितने, सॉरी एक छक्का में 6 रन होते हैं तो 4 छक्के में 4 इंटू सिक्स, यानी टोटल उसने बाउंड्री से कितना रन बनाया ये पता चल गया। तो कितना हो जाएगा 120 प्लस 8 128 प्लस 24, यानी कितना हो गया 40 और 52, यानी 152 आ गया आपका रन। ये रन जो आया किसके बाउंड्री के थ्रू आया, कितना 4 और 6 की वजह से, 4 और 6 की वजह से आया।
हमें रन बिटवीन टोटल रन उसने बनाए कितने थे, देखो क्वेश्चन में दिया गया 303, उसमें से एक सौ बावन रन उसने, देखो ध्यान से, उसमें से ये वाला जो रन है उसका बना हुआ एक सौ बावन रन उसने तो बाउंड्री से मारे, तो ये पता चल गया। अगर माइनस कर दूं तो ये पता चल जाएगा कि दौड़ करके उसने कितने रन बनाए, टोटल रन में से उसका बाउंड्री वाला निकाल दूं तो कितना हो जाएगा 151। कैसे, 3 में से 2 गया 1, 30 में से 15 जाएगा 15, इतना रन उसने क्या किए, दौड़ करके बनाए, दौड़ करके उसने बनाए हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं। देखो ध्यान से, यहां पे हम समझने की बात करते हैं, समझने की बात करते हैं। कहा गया है कि उसने कितना रन दौड़ करके बनाए, 151, आउट ऑफ टोटल रन कितना था 303, percentage में करना है 100 से मल्टीप्लाई, यही करना था। अब अगर मैं बात करूं यहां पे ध्यान से देखो, अगर ये 202 होता, अगर ये सॉरी 302 होता तो इससे दो टाइम्स में चला जाता और वन बाई टू इंटू हंड्रेड लिखते, यानी कितना लिख देते 50%, 100 से मल्टीप्लाई इसलिए किए हैं percentage में करने के लिए। लेकिन ये 202 से तो हल्का सा ज्यादा है, अगर डिनोमिनेटर ज्यादा होगा तो न्यूमरेटर कम हो जाएगा, यानी इससे हल्का सा कम होगा, यानी उनचास पॉइंट समथिंग कुछ परसेंट आएगा आंसर। कौन सा आंसर है, option number B correct answer है। तो इस तरह से आपको क्वेश्चन को समझना है कि क्वेश्चन किस तरह से हम डील करते हैं, ये आपको समझ में आ गया होगा। जैसे देखो मैं आपको बताना चाह रहा हूं, इसने इस तरह से क्वेश्चंस को हमने फॉर्मेट किया यहां तक, उसके बाद हमने यहां से नेक्स्ट स्टेप्स आगे किया और क्वेश्चन को बना लिए। चलिए move to the next, next question देखो ध्यान से आपकी स्क्रीन पे है। ये क्वेश्चन अच्छा है क्योंकि कॉन्सेप्चुअली स्ट्रॉन्ग क्वेश्चन है। सबसे इजीएस्ट अप्रोच इस क्वेश्चन का मैं बताऊंगा। देखो ध्यान से, Manoj decided to give 25% of his income to a son A and certain amount to his son income B, यानी ए को अपने सैलरी का 25% दिया और लेकिन बी को कुछ निश्चित अमाउंट दिया, ये नहीं बताया है। इफ ही गेव इतना amount to B which is 92% of decided amount and इतना less than the amount A से। ध्यान से देखो, पहले बात देखो ध्यान से, यहां पे इफ ही गेव इतना टू बी विच इज इतना percent of the decided amount, मान लो डिसाइडेड अमाउंट था उसका जो था सर्टेन अमाउंट वाई, उसका बानवे परसेंट दिया और वो अमाउंट है कितना two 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 zero eight, यानी ये हमें सर्टेन अमाउंट पता चल जाएगा वाई की वैल्यू। कैसे, चार से काटोगे तो तेईस हो गया, चार से काट लो तो चार पांचे बीस, चार पांचे बीस, चार दूनी आठ, तेईस से काटोगे तो तेईस दूनी छियालीस, कितना बचा नाइन्टी टू, तेईस चौके बानवे, यानी y की वैल्यू आ गई चौबीस सौ, यानी उसने जो निश्चित अमाउंट दिया वो कितना दिया चौबीस सौ। आगे बढ़ते हैं, किसको? बी को दिया। अब ए के बारे में कहा गया है कि क्या कहा गया, इफ ही गेव इतना टू बी, जो कि क्या है, इतना लेस है ए से, यानी ए को जितना भी दे रहा था उससे बी को, बी को जितना भी दे रहा था 2208 दे रहा था, उससे क्या है ए को इतना, जो क्या था इतना कम था, लेकिन ए कितना होगा, इतना ज्यादा होगा उससे, यानी जो 2208 दे रहा था उससे इतना ज्यादा मिलेगा ए को, यानी इतना हो गया। ऐड करोगे तो ऐड करोगे तो 42 और 8 कितना होगा, 50 होगा, हाँ जी, और 20 10 30 और 7 3750 हो गया। ये ए के, ए के बारे में अमाउंट है। लेकिन मनोज के पास मान लो टोटल अमाउंट था एक्स, उसका क्या 25% ही दिया ए को, ए को 25% यानी वन बाई फोर, और ए का अमाउंट है कितना 3750, तो एक्स यानी टोटल अमाउंट मनोज के पास कितना था, हो जाएगा पचास चौके दो सौ, सात चौ अट्ठाईस दो तीस और बारह और तीन पंद्रह, यानी पंद्रह हजार हो गया। ये देखो अब क्वेश्चन में कहा गया है what percent of total income did Manoj decided to give son B, B को कितना दिया, तो बी को कितना दिया अमाउंट, निश्चित अमाउंट 2400 दिया। Out of total amount Manoj का है कितना, 15,000, percentage में करना है 100 से मल्टीप्लाई कर लो। देखो ध्यान से, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, ठीक है, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल। अब मैं क्या करूं, देखो 25 से 25 चौके सौ, पच्चीस छाके डेढ़ सौ, सिक्स से चार टाइम्स में चार इंटू चार मल्टीप्लाई करोगे 16, percentage में आ जाएगा, 16% आ जाएगा। कौन सा answer, option number A correct answer है। देखो हमने क्वेश्चन को आसानी से कर लिया। चलिए move to the next question. Next question देखो ध्यान से क्या दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है the total salary of two employ A and B an organisation was इतना, टोटल सैलरी था 40,000, okay. After increase salary of A 9%, B की सैलरी इंक्रीज हो रही 11% से, टोटल सैलरी ए और बी बिकम्स इतना, what is the initial salary of A. ऐसे क्वेश्चन को हम क्या करते हैं, मिनिमम कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग बनाते हैं, मिनिमम कॉन्सेप्ट का रूल लगाते हैं। देखो ध्यान से, ए और बी की टोटल ऑर्गेनाइजेशन मिलाकर के सैलरी कितनी है, इतनी। ए का इंक्रीज हो रहा है सैलरी 9% से, बी का इंक्रीज हो रहा है सैलरी 11% से। तो मैं बात करूं कि मैं बोलने जा रहा हूं कि ये भी इसको ब्रेक कर दूंगा, मिनिमम 9 और 11 में मिनिमम कौन है, 9, तो इसको ब्रेक कर दूंगा 9% प्लस 2% में, यानी हम बोलेंगे कि जो दोनों की सैलरी हम बोलेंगे कि 9% से बढ़ रही है, तो बढ़ेगी सैलरी कितनी, 40,000 का 9%, 40,000 का 9% यानी कितना हो गया, नौ चौके छत्तीस सौ, यानी बढ़नी अगर 9% के हिसाब से बढ़े तो 3600 बढ़नी चाहिए, लेकिन बढ़ी कितनी है, चालीस हजार से, चालीस हजार से सैलरी कितनी हो गई है, चौवालीस चौवालीस हजार सौ रुपए, यानी कितना बढ़ा है, इकतालीस सौ बढ़ा है।
बढ़नी चाहिए थी 3600, बढ़ा 4100, क्यों एक्स्ट्रा बढ़ा? कितना एक्स्ट्रा बढ़ा? 500 एक्स्ट्रा बढ़ा, 500 एक्स्ट्रा बढ़ा। क्यों बढ़ा? क्योंकि यहां पे 2% एक्स्ट्रा बढ़ रहा था, ये 2% एक्स्ट्रा बढ़ रहा था कि नहीं बढ़ रहा था? बढ़ रहा था। यानी 2% की वैल्यू, 2% की वैल्यू है कितनी? इस 500 के बराबर रखनी पड़ेगी। तो 2% की वैल्यू इतनी, 1% की वैल्यू, 1% की वैल्यू 250, तो 100% की वैल्यू, 100% की वैल्यू 25 पे 250 पे 2 जीरो यानी 25,000, 100% की वैल्यू 25,000। जो 100% आता है जिधर एक्स्ट्रा वाला पोर्शन होगा उधर आएगा, यानी बी की वैल्यू कितनी है? 25,000 सैलरी है बी की। ए की सैलरी हमें पूछा गया, ए की सैलरी, ए की सैलरी कैसे निकालोगे? ए की सैलरी टोटल सैलरी थी कितनी? 40,000, 40,000 का मतलब फोर फोर्टी के माइनस बी की सैलरी, बी की सैलरी माइनस कर दोगे 25,000, यानी 25 के माइनस कर दोगे तो कितना आ जाएगा? 15 के आ जाएगा, 15 के, यानी 15 के मतलब 15,000 किसकी सैलरी है? ए की। देखो आसानी से हमने कर लिया क्वेश्चन। हमने इस क्वेश्चन को मिनिमम कॉन्सेप्ट से बताया हूं, सबसे बेस्ट अप्रोच मिनिमम कॉन्सेप्ट। इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं मिनिमम कॉन्सेप्ट, मिनिमम कॉन्सेप्ट, ठीक है। कि मिनिमम दोनों को हमने बांट दिया, एक्स्ट्रा वाले पोर्शन को एक्स्ट्रा पोर्शन से इक्वेट कर दिया। चलिए move to the next. Z is, Z is increase successively by इतना percent at and 10% to get R, R is इतना, then what is the value of Z। ध्यान से देखो, देखो ध्यान से क्या कहा गया है हमारे पास। Z को इंक्रीज किया जाना है, पहला इसकी वैल्यू आप जानते हो percentage में फ्रैक्शन में कितनी होती है, वन बाई नाइन, इंक्रीज मतलब प्लस, यानी 9 से बढ़ जाएगा 1, यानी दस बाई नाइन। आगे अगेन 10% इंक्रीज कहा गया है, 10% का मतलब होता है वन बाई टेन, इंक्रीज मतलब प्लस, यानी 10 से 1 बढ़ जाएगा यानी ग्यारह बाई दस। और ऐसा करने के बाद ये बन जाएगा आर, ये बन जाएगा आर, और आर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग है कितना 165, यानी ये 165 हो जाएगा। हमें जेड निकालना है, आसानी से निकाल लोगे, कुछ प्रॉब्लम है ही नहीं। देखो 10 से 10 कैंसिल, 11 से 11 का ही 11, 11 पाँच पचपन, यानी जेड की वैल्यू कितनी हो जाएगी 15 इंटू नाइन यानी 135। आपका जो आंसर आ जाएगा वो आपका आंसर हो जाएगा करेक्ट। कौन सा आंसर होगा? ऑप्शन नंबर डी। तो इस तरह से हमने क्वेश्चन को आसानी से हमने डील कर लिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दिया गया है, देखिए क्या ध्यान से देखिए दिया गया है। The monthly income of a person is 40,000, कोई दिक्कत नहीं है। He used 25% of his income, his nominal income increase by 15%, okay.
And nominal expenditure increase by 20%, what percent change in his nominal saving. मैंने ऐसे क्वेश्चन में एक्सपेंडिचर, इस वाले केस में इनकम इज इक्वल टू क्या होता है, एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग। ऐसे केस में मैंने वेटेड एवरेज का कॉन्सेप्ट सिखाया हूं, बहुत ही जबरदस्त। वेटेड एवरेज का कॉन्सेप्ट क्या होता है, पहले देखो एक्सपेंडिचर और सेविंग का Ratio चाहिए। 25% सेव कर रहा है, अगर 25% सेव कर रहा है तो कितना खर्च किया, 75%, Ratio कितना आ गया थ्री इज टू वन। अब आगे बढ़ते हैं, क्या कहा गया है, इनकम इंक्रीज हो रहा है 15% से, एक्सपेंडिचर कितना से इंक्रीज हो रहा है 20% से, सेविंग, सेविंग नहीं पता है, मान लेता हूं एक्स परसेंट से। ओवरऑल वेटेड एवरेज कैसे लगाते हो, 20 इंटू थ्री यानी 60 प्लस वन इंटू एक्स यानी एक्स ओवर, नीचे क्या लिखते हो, नीचे लिखते हो इन दोनों का सम इज इक्वल टू क्या होता है, इनकम, इनकम कितना से इंक्रीज हो रहा है 15 से, तो जो नीचे इधर क्या लिखोगे सम इन दोनों का, देखो ध्यान से, इन दोनों का सम 3 1 4, और इन दोनों के मेल से इनकम सेविंग से, सॉरी एक्सपेंडिचर सेविंग से क्या बनता है इनकम, इनकम कितना से इंक्रीज हो रहा है 15 से। तो ये स्टेप्स एक हटा सकते हो, कैसे, देखो ध्यान से मैं अब समझा रहा हूं। 20 तिया 60 plus one into X X is equal to total इन दोनों का सम 3 और 1 4, 4 इधर लिखोगे इंटू इनकम, इनकम कितना है 15। तो ये एक स्टेप्स फिर हम यहां से ये जंप करेंगे, वो डायरेक्टली यहां पे हम लिख सकते हैं, ठीक है। यानी 60 plus x is equal to कितना हो गया 60, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी 60 माइनस 60 यानी x की वैल्यू 0। और सारी टर्म्स चल रही थी percentage में, यानी 0, यानी सेविंग तो यही था, सेविंग कितना परसेंट से इंक्रीज डिक्रीज हुआ 0% से। तो आपका आंसर कौन सा होगा, option number B. I hope ये समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दिया गया है, ध्यान से देखिए क्या दिया गया है। Aman gave thirty percent, thirty percent of his monthly income to his father, कोई दिक्कत नहीं है। And the remaining income he gives 30% daughter and 25% wife. ध्यान से देखो, अमन के पास मान लेता हूं टोटल सैलरी थी कितनी, एक्स रुपए, उसका 30% उसने क्या कर दिया अपने फादर को दे दिया, तो बचा कितना 70%। इस बचे हुए का, ध्यान से देखो, इस बचे हुए का रिमेनिंग का कहा गया है 30% और डॉटर को, 25% वाइफ को, तो 30 और 25 कितना, 30 और 25 55% उसने दे दिया ना, 55% दे दिया यानी 45% बचाया। कैसे, 30 और 20, 30 और 25 कितना हो गया 55%, 55% उसने किसको, डॉटर और वाइफ को मिला के दे दिया 55%, तो बचा कितना 45%, ये बचा हुआ 45% remaining amount. Aman invested the amount still remaining from his monthly income is equal equally in three scheme.
जो रिमेनिंग अमाउंट बचा हुआ, ये रिमेनिंग अमाउंट बचा हुआ है, इसको वो क्या कर रहा है, इक्वली अमाउंट देगा थ्री स्कीम में। इफ ही इन्वेस्टेड इतना इन ईच स्कीम, एक स्कीम में इतना कर रहा है, बताओ तीन स्कीम में इक्वली बांटा तो एक स्कीम में कितना होगा, वन थर्ड। तीन टोटल तीन स्कीम है, उसमें से एक एक को देगा तो one third one third one third, एक को स्कीम को इतना, और एक स्कीम में मिल कितना रहा है बयालीस सौ, ये हो गया बयालीस हजार, हमने इक्वेट कर दिया। अब अमन की मंथली इनकम क्या है, मंथली इनकम हमने एक्स माना है तो एक्स निकाल दोगे आसानी से। कैसे, देखो ध्यान से, तीन से काटोगे पंद्रह हो गया, सात से काटोगे सात छक्के बयालीस यानी साठ, पंद्रह चौके साठ यानी ये हो गया चार सौ। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, ऊपर हो गया, यहां पे हो गया चार सौ, ये दोनों मल्टीप्लाई हो गए वन थाउजेंड। और देखो x की वैल्यू क्या, थाउजेंड को हमने ऐसे ही रखना है ना, थाउजेंड के फॉर्म में रखना है, यानी चार सौ थाउजेंड हो जाएगा, चार सौ थाउजेंड, थाउजेंड मतलब वन थाउजेंड यानी चार सौ आ जाएगा, चार सौ thousand. Option number B correct answer हो जाएगा। ये क्वेश्चन अच्छा था, यहां पे बहुत ज्यादा अच्छा क्वेश्चन है, सबसे बेस्ट अप्रोच बताया हूं, यहीं पे लोग मिस्टेक करते हैं। तीन स्कीम में लगाए तो एक पर्सन को कितना मिलेगा, वन थर्ड, और उसी का एक पर्सन को मिल कितना रहा था, बयालीस सौ, बयालीस हजार। इसी तरह से हम इक्वेट करते हैं क्वेश्चन को। चलिए move to the next. Next में देखिए क्या दिया गया हमारे पास, कहा गया है कि Mayank spend thirty five percent of monthly income as house items, पच्चीस परसेंट इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम्स एंड सात परसेंट मेडिसिन। कहीं पे भी रिमेनिंग वर्ड नहीं है तो पैंतीस परसेंट यहां खर्च किया, पच्चीस परसेंट यहां खर्च किया और सात परसेंट यहां पे, टोटल कितना परसेंट खर्च कर दिया, पैंतीस और पच्चीस कितना होता है साठ, साठ और सात सड़सठ उसने खर्च कर दिया। सड़सठ परसेंट उसने क्या कर दिया, खर्च कर दिया, तो बचाया कितना, थर्टी थ्री परसेंट, क्योंकि ओवरऑल होता है टोटल हंड्रेड परसेंट होता है ना, उसने सड़सठ परसेंट खर्च कर दिया तो बचाया कितना, थर्टी थ्री परसेंट। पैंतीस और पच्चीस कितना होगा, साठ ही तो होगा, साठ और साठ सड़सठ परसेंट खर्च कर दिया, तो अभी उसने बचाया जो अमाउंट है वो कितना है, इतना, यानी तैंतीस परसेंट की वैल्यू इतनी है। तैंतीस परसेंट की वैल्यू कितनी है, वन वन फाइव फाइव जीरो। हमें बताना है क्या मयंक मंथली इनकम हमने क्या माना है, हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट की वैल्यू हंड्रेड से मल्टीप्लाई। अब देखो ध्यान से, आसानी से कैलकुलेट कर लोगे, ग्यारह से तीन, ग्यारह से ग्यारह कहीं ग्यारह जीरो, ग्यारह पांच पचपन, पैंतीस तिया एक सौ पांच होता है यानी तीन सौ पचास, यानी कितना हो गया three five zero double zero, right. आपका आंसर हो जाएगा। कौन सा आंसर, देखो option number B correct answer हो गया। चलिए move to the next question. Next question देखिए ध्यान से क्या दिया गया है, सत्तर percent students in a class are girls and सत्तर percent of the girls have chosen soccer as the favourite sports. यानी देखो ध्यान से, एक सॉकर गेम होता है, सॉकर गेम होता है, उसकी बात बोली गई है। देखो किसी क्लास में सत्तर परसेंट स्टूडेंट्स क्या हैं, गर्ल्स हैं, मान लेता हूं गर्ल्स हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मान लेता हूं टोटल गर्ल्स है एक्स हैं, उसका सॉरी टोटल क्लास में कितने, टोटल क्लास में स्टूडेंट्स हैं एक्स, इसका सत्तर परसेंट यानी सेवन बाई टेन, सत्तर परसेंट का मतलब सेवन बाई टेन गर्ल्स हैं। इस गर्ल्स में से कितने लोगों का फेवरेट गेम है सॉकर, तो सत्तर परसेंट का, इसका सत्तर परसेंट यानी सत्तर परसेंट होता है सेवन बाई टेन। और अभी भी इस सॉकर खेलने वाले कितने स्टूडेंट्स हैं, ये सॉकर खेलने वाले होंगे, वो कितनी स्टूडेंट्स हैं नाइंटी एट, उनका फेवरेट सब्जेक्ट है, फेवरेट स्पोर्ट्स है। What is the total number of students in class X बताना है। अब देखो ध्यान से, इतना आसान है, सात इंटू सात उनचास, उनचास का डबल ही तो है, यानी एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी दो सौ, आपका आंसर आ जाएगा। देखो चलिए ये क्वेश्चन आसानी से हमने कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, जो पेपर का जो डेट लिखा हुआ है ऑलरेडी यहाँ पे लिखा हुआ है SSC सीएचएसएल चौबीस पांच दो हजार बाईस को, तो ये अगेन एंड अगेन बोलने वाली बात ही नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन में। The population of a village कितना है, पॉपुलेशन विलेज की नाइन थाउजेंड, एनुअल बर्थ रेट कितना है इतना, एनुअल डेथ रेट कितना है इतना। अब खुद सोचो, प्रत्येक साल बारह पॉइंट फाइव लोगों ने क्या कर, बारह पॉइंट फाइव परसेंट लोग क्या करते हैं बर्थ यानी जन्म लेते हैं, और कितने मर जाते हैं टू पॉइंट फाइव परसेंट लोगों की डेथ हो जाती है यानी डेथ हो जाती है। तो ओवरऑल डिफरेंस कितना हुआ टेन, दस परसेंट लोग हमेशा क्या कर रहे हैं एक्स्ट्रा यानी ग्रोथ कर रहे हैं, यानी प्रत्येक साल दस परसेंट लोग जन्म ले रहे हैं इंक्रीजिंग में। तो हमें क्या कहा गया है, calculate the population after after three year. Starting में पॉपुलेशन कितनी थी नाइन थाउजेंड, दस परसेंट इंक्रीज का मतलब दस परसेंट होता है कितना है वन बाई टेन इंक्रीज मतलब प्लस, यानी ग्यारह बाई दस, और ऐसा कितनी बार तीन साल तक, यानी ग्यारह बाई दस का क्यूब, यानी देखो ध्यान से नाइन थाउजेंड इंटू ग्यारह का क्यूब कितना होता है तेरह सौ इकतीस, दस का क्यूब कितना होता है दस, कितना हो जाएगा दस का क्यूब वन थाउजेंड, तीन जीरो से सॉरी वन थाउजेंड होगा ना यहाँ पे वन थाउजेंड, तीन जीरो से तीन जीरो कैंसिल, यानी आंसर कितना आएगा one three three one into nine. देखो मल्टीप्लाई कर लो, नाइन नतली सत्ताईस, तेरह नवा एक सौ सत्रह, एक सौ सत्रह और दो एक सौ उन्नीस, वन वन नाइन सेवन नाइन आ गया, one one nine seven nine option. तो आसानी से हमने क्वेश्चन को कर लिए। चलिए move to the next question. Next question देखो क्या दिया गया है, if numerator of a fraction increase by पचास percent, denominator decrease by twenty eight percent, then fraction becomes इतना, यानी फ्रैक्शन इतना हो जाता है ओरिजिनल फ्रैक्शन। ओरिजिनल फ्रैक्शन मान लेता हूं x by y, numerator by denominator या एक्स बाई वाई मान लो। पहला बात कहा गया कि जो है फ्रैक्शन जो है न्यूमरेटर का इंक्रीज हो रहा है पचास परसेंट, पचास परसेंट इंक्रीज का मतलब सौ का सौ प्लस पचास यानी डेढ़ सौ परसेंट हो गया। आगे।
डिक्रीज हो रहा है डिनोमिनेटर 28 परसेंट, सौ माइनस अट्ठाईस यानी कितना हो गया 72 परसेंट, और होने के बाद कितना हो गया फाइनली 25 बाई थर्टी सिक्स। अब इसी को सोल्व करना है, देखो ध्यान से, percentage से percentage कैंसिल हो गया, 36 से दो टाइम्स में, ठीक है, दो से पचहत्तर दूनी होता है डेढ़ सौ, पच्चीस से तीन, यानी x बाई वाई कितना आ गया, इधर कुछ नहीं है वन, और ये इधर आके डिवाइड हो जाएगा यानी वन बाई थ्री, यानी फ्रैक्शन कितना हो गया वन अपॉन थ्री। कौन सा आंसर, ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे क्या दिया गया, ध्यान से देखना। In an election between two candidate 80% of the eligible voters cast their vote, okay, 5% votes cast were declared invalid, a candidate got इतना वोट, ओके, विच देखो which were 75% of total valid vote, find the total number of eligible vote. देखो मान लेता हूं total number of eligible votes x है, 80% क्या हो गए वोट कास्ट हुए, 80% का मतलब होता कितना है फोर बाई फाइव, इसका फोर बाई फाइव कास्ट हुए, पचास परसेंट वोट क्या हो गया डिक्लेयर्ड इनवैलिड, पांच परसेंट अगर वोट इनवैलिड हो गए यानी पंचानवे परसेंट वैलिड, पंचानवे परसेंट उन्नीस बाई बीस, पांच से काटूंगा तो इतना परसेंट, ये क्या हो गया वैलिड। इस वैलिड, ये जो है हमारे पास वैलिड वोट है, वैलिड, इस वैलिड वोट को जो कैंडिडेट, एक कैंडिडेट को मिल रहा है कितना पचहत्तर परसेंट, पचहत्तर परसेंट यानी थ्री बाई फोर मिला, और उस कैंडिडेट को कितना वोट मिला है, कितना मिला है वन जीरो फाइव फोर फाइव, यही है। अब इसको सोल्व करना हमारा काम है, एक्स निकालना है हमें, ध्यान से देखोगे तो आसानी से कर लोगे, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। चार से चार कैंसिल हो गया, हाँ जी कैंसिल हो गया, उन्नीस से काटो, देखो ध्यान से, उन्नीस पांचे पंचानवे, एक सौ चार हुआ, उन्नीस पांचे पंचानवे, उन्नीस पांचे पंचानवे, तीन से काटोगे तीन इकाई तीन, तीन आठे चौबीस, तीन पांचे पंद्रह, यानी x की वैल्यू कितनी आ गई वन एट फाइव इंटू ये दोनों मल्टीप्लाई होके हंड्रेड उधर जाएंगे, यानी कितना हो गया one eight five double zero, आपका आंसर आ गया x की वैल्यू। कौन सा आंसर, देखो option number B correct answer है। तो कैलकुलेशन किस तरह से किया जाता है देख रहे हो, मैंने आपको डायरेक्टली करा रहा हूं और यही चीज आपको करनी भी आनी चाहिए। नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो ध्यान से क्या दिया गया है, क्लास एट स्कूल की बात बोली गई है, ratio of playing cricket to the playing football, cricket और फुटबॉल का Ratio दिया गया है। एक है cricket, number of students cricket खेलने वाले, और दूसरा है फुटबॉल, उनका Ratio दिया गया है सत्ताईस तेरह, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं। व्हाट, हाँ, while the ratio of playing football to hockey, football to hockey खेलने वाले Ratio कितना है छब्बीस इस टू चौदह, कोई दिक्कत नहीं है। टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं क्लास एट में चार सौ सत्तर।
And each students plays exactly one game, और प्रत्येक स्टूडेंट्स एक ही गेम खेल रहा है। Find the percentage of students of the class playing cricket. हमें क्रिकेट के बारे में बताना है, तो पहले क्रिकेट इन दोनों को कंबाइंड Ratio निकालें। कंबाइंड Ratio का मतलब फुटबॉल यहाँ पे 13 है, फुटबॉल यहाँ पे 26, सेम बनाने के लिए दो से यहाँ पे मल्टीप्लाई, एक से यहाँ पे मल्टीप्लाई, यानी ये क्या हो जाएगा, क्रिकेट, फुटबॉल और हॉकी का Ratio आ जाएगा नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का, सत्ताईस इंटू टू फिफ्टी फोर, ये है 26 और हॉकी कितना आ जाएगा 14, ये हमारा Ratio आ गया। अब total number of students question के अकॉर्डिंग देखो ध्यान से है कितने, 470, यहाँ पे ऐड करो 6 4 10 4 14, पांच दो सात एक आठ, आठ और एक नौ, 94 यूनिट की वैल्यू 470 है। देखो ध्यान से, अगर मैं कैंसिल करना चाहूं सैंतालीस से 10 से सैंतालीस दूनी ये हो जाएगा, यानी एक यूनिट की वैल्यू 2 से 5, एक यूनिट रिप्रेजेंट कर रहा है 5 को। हमें चाहिए क्या, हमें चाहिए क्रिकेट, क्रिकेट कितना 54 यूनिट है, चौवन इंटू पांच, यानी देखो ध्यान से पांचों के बीस पच्चीस और दो सत्ताईस, यानी 270। यानी क्रिकेट खेलने वाले कितने स्टूडेंट्स हैं 270 आउट ऑफ टोटल कितने थे 470, percentage में करना है 100 से मल्टीप्लाई, कैंसिल कैंसिल। अब आ जाओ ध्यान से देखोगे तो अब इसको तो कैलकुलेट करना पड़ेगा, तो मैं भाग दे ले रहा हूं, 2700 को भाग कर लो 47 में, कितनी बार में, 5 बार में, क्योंकि सभी आंसर का फर्स्ट डिजिट 5 है, तो 5 बार में कितना हो जाएगा, सात पांच पैंतीस, बीस और तीन तेईस, यानी कितना हो गया 5, और ये हो गया 6 में से 3 जाएगा 3, 0। अब कितनी बार में जाएगा, 7 बार में चला जाएगा, 8 बार में ज्यादा हो जाएगा, 7 बार में, यानी 57 पॉइंट समथिंग आएगा। एक ही ऑप्शन है, option number C correct answer हो जाएगा। कैसे, सात सते उनचास, सात चौ अट्ठाईस, अट्ठाईस और चार बत्तीस, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, 57 पॉइंट समथिंग जाएगा, एक ही ऑप्शन है। चलिए move to the next. Next question देखो ध्यान से, आपकी स्क्रीन पे क्या दिया गया है। क्वेश्चन दिया गया है कि in a panchayat election 3 candidate were there in a fray, okay, the losing candidate got an equal number of votes, okay, the winning candidate got as much votes, okay, as much votes as the rest of two। यानी देखो ध्यान से, तीन लोग हैं इलेक्शन में, फर्स्ट सेकेंड थर्ड। कहा गया है जो विनिंग, मान लो ये विनर है और ये दोनों क्या है लूजर, देखो ध्यान ऐसे करो ना, तीन है तो एक विनर है, दूसरा है लूजर 1 और लूजर 2, दोनों हारे हैं, एक ही तीन में से कोई एक जीतेगा। जो विनर है कहा गया है, जो लूजर जो दोनों हैं इन दोनों के सम के बराबर है विनर का वोट, जितना इन दोनों को मिलाकर के है उतना ये अकेले है। तो मान लेता हूं लूजर को एक्स और दो, और क्या कहा गया है, जो दोनों लूजर हैं उनको इक्वल इक्वल वोट मिला। इक्वल वोट मिला का मतलब अगर इसको एक्स मिला तो इसको भी एक्स मिला, यही कहा गया है क्वेश्चन में, इक्वल नंबर ऑफ वोट्स। और विनर को इन दोनों का सम मिल रहा है, यानी एक्स प्लस एक्स कितना, टू एक्स।
ये पता चल गया हमें, जो क्वेश्चन कहा गया था उसके अकॉर्डिंग हमने लिख दिया। आगे बढ़ते हैं। If the total votes polled were 1500, total votes कितने हैं, 1500 पोल्ड हुए हैं। Find the number of votes that winning candidate got, assume all votes polled were valid. यानी टोटल देखो ध्यान से, दो एक तीन एक चार, फोर एक्स, फोर एक्स की वैल्यू क्वेश्चन में दिया गया है कितना, 1500। एक्स की वैल्यू कितनी होगी, चार से चार तिया बारह, चार सत्ते अट्ठाईस, चार पांच बीस, यानी तीन सौ पचहत्तर। हमें विनर को चाहिए, सारे के सारे अगर वैलिड वोट होंगे तो विनर, विनर कितना है टू एक्स, टू इंटू तीन सौ पचहत्तर यानी छह सौ प्लस डेढ़ सौ यानी सात सौ पचास। आंसर हो जाएगा कौन सा, option number A correct answer. हमने क्वेश्चन को आसानी से कर लिया। चलिए move to the next question. Next question देखिए क्या दिया गया हमारे पास। A software company has three divisions, okay, जिसमें इंप्लॉय कितने हैं, बीस, तीस और चालीस, बीस, तीस एंड चालीस है, कोई दिक्कत नहीं है। आगे, if the working percentage of the during, if the working percentage of the of this during weekend is twenty percent, thirty percent and forty percent, यानी जिनका ड्यूरिंग है, वर्किंग percentage की ड्यूरिंग है वो बीस परसेंट है, तीस परसेंट है और क्या है, चालीस परसेंट है। आगे बढ़ते हैं। Then working percent of entire company during the weekend was approximately, तो ऐसे क्वेश्चन में वेटेड एवरेज लगाओ, Ratio ले लो, दो तीन चार का Ratio ले लिया। अब बीस परसेंट इसका, बीस इंटू टू, केवल हम नंबर की बात करेंगे, ये percentage नहीं, बाद में हम परसेंट लगा, बीस इंटू टू यानी चालीस, तीस इंटू थ्री यानी नब्बे, चालीस इंटू चार यानी एक सौ साठ, हम percentage बाद में लगा देंगे, ठीक है। प्लस इन टोटल तीनों का सम कितना, Ratio का two three five, two three four, चार तीन सात दो नौ, ये ओवरऑल लास्ट में हम percentage लगा देंगे। देखो ध्यान से, एक सौ तीस प्लस एक सौ साठ यानी दो सौ नब्बे अपॉन नाइन इतना परसेंट। देखो ध्यान से, नतली सत्ताईस, कितना बचा, बीस, नौ दूनी अठारह, बत्तीस पॉइंट समथिंग आएगा। कौन सा आंसर, इतना परसेंट आ जाएगा आपका आंसर। चलो आपका आंसर हो गया। हमने क्या लगाया, वेटेड एवरेज का कॉन्सेप्ट लगाया। लास्ट में इस percentage को हमने लख रख दिया क्योंकि percentage बाद में हम कॉमन करके हमने बाहर निकाल दिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो ध्यान से क्या दिया गया हमारे पास, क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा। In a class the ratio of number of boys and girls का Ratio दिया गया है ग्यारह और नौ, thirty percent of boys and बीस percent of girls passed in the exam, find the percentage of students who pass. देखो ध्यान से, ग्यारह और नौ का Ratio है, बॉयज कितने पास हो रहे हैं तीस, गर्ल्स कितनी पास हो रही हैं, गर्ल्स हो रही हैं पास हमारे पास बीस परसेंट। तो वेटेड एवरेज लगा दो क्योंकि पास में ही लगाना है, पास में लगाना है तो वेटेड एवरेज लगाओ। ग्यारह इंटू थ्री यानी तीन सौ तीस प्लस बीस इंटू नाइन यानी एक सौ अस्सी ओवर ग्यारह और नौ बीस, और ओवरऑल क्योंकि ये सारे, ये भी percentage था, ये भी परसेंट था, ये भी percentage में आ जाएगा। देखो ध्यान से, जीरो से ये भी ये भी कैंसिल हो गया, ये कितना हो गया तीस दस चालीस, यानी इक्यावन बाई टू इतना परसेंट, यानी कितना हो गया पच्चीस दूनी पचास, पच्चीस point five percent. Option number D correct answer हो जाएगा। हमने क्या यूज किए, वेटेड एवरेज का यूज किए। वेटेड एवरेज बहुत ही जबरदस्त कॉन्सेप्ट होता है, मैं यही यूज करता हूं। अदरवाइज इसको percentage से अलग अलग लोग टर्म्स में करते हैं, हम वो नहीं करेंगे, ठीक है। चलिए next, in an election between two candidates, okay, दस percent voters did not cast their vote and five percent votes polled were invalid. The successful candidate got fifty five percent of valid vote. यही देखो ध्यान से, फोकस यहीं पे करना होता है, कितना fifty five percent of valid vote and won by majority of इतना वोट्स, और जीत रहा है कितने, सत्रह सौ दस वोट से। How many voters were enrolled, मान लेता हूं टोटल वोटर्स एक्स इनरोल्ड हुए थे, जिसमें से दस परसेंट डिड नॉट कास्ट यानी नब्बे परसेंट, दस परसेंट डिड नॉट कास्ट यानी नब्बे परसेंट कास्ट यानी नाइन बाई टेन। पांच percent of the vote polled were invalid, पांच परसेंट इनवैलिड यानी पंचानवे परसेंट वैलिड, पंचानवे परसेंट का मतलब पांच से काटोगे तो उन्नीस, पांच से काटोगे तो बीस। ये हो गया हमारा क्या, वैलिड, वैलिड वोट। इस वैलिड वोट को, इस वैलिड वोट का, इस वैलिड वोट का एक को मिल रहा है पचपन परसेंट, तो दूसरे को कितना मिलेगा, हंड्रेड माइनस पचपन यानी पैंतालीस परसेंट से, और जीतेगा कितना से, हंड्रेड पचपन माइनस पैंतालीस यानी दस परसेंट वोट से जीता। इस वैलिड वोट का, वैलिड वोट क्योंकि भी फॉर वैलिड वोट, ये जो वैलिड वोट, वैलिड वोट का दस परसेंट से जीता, वैलिड वोट इतना था, दस परसेंट कितना होता है वन बाई टेन, और जीतने वाली वोट है कितना वन सेवन वन जीरो। बस इसी को तो सोल्व करना है, हमारा काम हो जाएगा। कैसे, उन्नीस नामा एक सौ इकहत्तर नाइन्टी हो गया, नौ से ये दस हो गया, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई दो हजार बीस, ट्वेंटी थाउजेंड यानी ट्वेंटी के आ गया, ट्वेंटी थाउजेंड के। जब भी मैं के रिप्रेजेंट करता हूं तो मैं बोलता हूं वन थाउजेंड, ठीक है, रिप्रेजेंटेशन के तौर पे, तो कितना हो जाएगा twenty thousand. Option number A is the right answer, right. चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो ध्यान से क्वेश्चन क्या दिया गया है, टू सिक्सटी हमारा एट है। In an engineering institute a student, देखो ध्यान से, in an engineering institute institute a student's grade grade is assessed based on the internal test thirty percent, assignment के लिए तीस परसेंट और एक्सटर्नल एग्जाम के लिए चालीस परसेंट। देखो ध्यान से क्या है, एक इंजीनियरिंग संस्थान में एक छात्र के ग्रेड का मूल्यांकन किस प्रकार है कि वो इंटरनल टेस्ट में तीस परसेंट, असाइनमेंट में तीस परसेंट और एक्सटर्नल में कितना है चालीस परसेंट के आधार पर किया गया है, यानी तीस परसेंट और दूसरा है तीस परसेंट और चालीस परसेंट अलग अलग दिया गया है। Ratio ले लो, Ratio percentage से percentage कैंसिल, दस से दस कैंसिल, Ratio कितना हो गया three is to three is to four, ratio यही आ जाएगा, तीनों को कट करोगे तो।
अब आगे बढ़ते हैं। If a student score 90% in internal test, 95% assignment और 75% एक्सटर्नल, इसमें क्या है, हम सिर्फ percentage को नहीं लिखेंगे, बाद में उसको इंक्लूड कर देंगे। 90 इसमें परसेंट, पंचानवे परसेंट इसमें और 75% इसमें। आगे कहा गया है then overall grade of the students कितना होगा, मल्टीप्लाई वेटेड एवरेज, इसका मल्टीप्लाई करोगे कितना हो गया 270 प्लस इसका मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगा पाँच तीन पंद्रह नतली सत्ताईस एक अट्ठाईस प्लस इसका मल्टीप्लाई करोगे तो 300 हो जाएगा अपॉन टोटल सम तीन तीन छः चार दस, और percentage क्योंकि ये सारे टर्म्स ये तीनों टर्म percentage में थे, percentage में आंसर आ जाएगा। ऐड करोगे तो ध्यान से तीन दो पाँच दो सात, सात सौ हो गया, सात सौ, रुको मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा, ऐड कर लो ना पांच, आगे बढ़ते हैं आठ सात पंद्रह, कैरी हो गया कितना एक, दो दो चार तीन सात और एक आठ अपॉन टेन, यानी कितना हो गया पचासी पॉइंट फाइव, और इतना सारा कुछ percentage में आएगा इतना, कौन सा आंसर आ जाएगा देखो option number D correct answer हो गया। चलिए move to the next question. Next question में देखते हैं क्या दिया गया हमारे पास। देखो क्वेश्चन क्या दिया गया है, the population of a country has growing at the rate चार परसेंट एवरी डिकेड। डिकेड का मतलब होता है दस साल की बात बोली गई है, दस साल, दस साल की बात बोली गई, दस साल में चार परसेंट ग्रो कर रहा है। If the project, if the projected population of country in 2030 is given, 2030 में कितना है, इतना है। आगे what was the population of country in 2000, दो, 2000 में कितना होगा। ध्यान से देखोगे क्वेश्चन आसानी से कर लोगे। 2000 में कितना था मान लेता हूं x, प्रत्येक 10 साल में, इसके 10 साल में, क्योंकि 2000 से 2030 में कितनी साल हुए, तीन, तीस साल हुआ, तीस साल हुआ, 30 साल का मतलब 10 साल, 10 साल, 10 साल पे तीन बार बढ़ेगा, तीन बार कितना चार परसेंट, चार परसेंट होता है वन बाई ट्वेंटी फाइव, इंक्रीज मतलब प्लस। खुद सोचो 2000 से 2030 तक जाना है, यानी कितना हुआ 30 साल हुआ, 30 ईयर, और प्रत्येक 10 साल पे 30 ईयर का मतलब है 10 प्लस 10 प्लस 10, क्योंकि प्रत्येक 10 साल में 4% बढ़ रहा है, 4% बढ़ रहा है, 4% बढ़ रहा है, तो 4% होता कितना है वन बाई ट्वेंटी फाइव, इंक्रीज मतलब प्लस, यानी प्रत्येक 10 साल, यानी यहाँ ये पहला वाला 10 साल कितना बढ़ेगा 25 से एक बढ़ जाएगा छब्बीस बाई पच्चीस, और ऐसा कितना तीन बार बढ़ेगा यानी पावर 3, और है कितना 2030 में one five eight one eight four double zero. अब देखो ध्यान से, ऐसे क्वेश्चन को सोल्व करना है तो देखो ध्यान से, x into 26 का क्यूब आपको पता होना चाहिए, चाहे ऐसे रहने दो, x is equal to पहले ये मल्टीप्लाई होगा ना, तो one five eight one eight four double zero into यहां जाएगा तो 25 का क्यूब, 25 का क्यूब याद है कितना होता है, पंद्रह छह सौ पच्चीस होता है। मैंने कई बार बोला हूं कि 1 से लेकर के 30 तक क्यूब आपको फिंगर टिप्स पे होना चाहिए। अपॉन नीचे क्या आएगा, इधर से आएगा तो 26 का क्यूब, 26 का क्यूब कितना होता है, सत्रह पांच सौ छिहत्तर। अब देखो ध्यान से, ये इससे सत्रह नवा एक सौ तिरपन, ये नौ से नौ चौके नौ छह के चौवन, ये 9 टाइम्स में कैंसिल हो गया, तो x कितना आया 900 इंटू पंद्रह छह सौ पच्चीस। अब ये तभी कर पाते अगर जिसको 26 का क्यूब नहीं पता होगा सत्रह पांच सौ छिहत्तर, वो इस क्वेश्चन को करने में दिक्कत करे, फेस करेगा। 25 का क्यूब पंद्रह छह सौ पच्चीस, ये मैंने कई बार बता चुका हूं कि 1 से 30 तक क्यूब आपको याद होना चाहिए। अब देखो मल्टीप्लाई कर लो, तो देखो ध्यान से, पांच नवा पैंतालीस कैरी हो गया चार, नौ दूनी अठारह चार बाईस कैरी हो गया दो, नौ छह के चौवन दो छप्पन कैरी हो गया पांच, पंद्रह नवा एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस और पांच एक सौ चालीस, double zero, one four zero six two, one four zero six two five double zero, one four zero six two five double zero. आ गया हमारा आंसर, आसानी से कर लिए। ये अच्छा क्वेश्चन है, कैलकुलेशन में आप जबरदस्त आप मिस्टेक करोगे अगर आपकी कैलकुलेशन स्पीड नहीं फास्ट है जिस तरह से मैंने आपको सिखाया, तो आप हमेशा रह जाओगे ये पीछे। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखो ध्यान से, यहीं पे स्टॉप करेंगे क्वेश्चन को। देखो क्वेश्चन क्या दिया गया, one candidate received 60% of the total votes, okay, in the election between two candidates, a total of 20% of the votes were invalid, what is the number of valid vote of the other candidate received if total votes were इतना। टोटल वोट्स है कितने, सोलह हजार, सोलह हजार दो सौ पचास टोटल वोट्स हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, साठ, हम्म, बीस परसेंट वोट्स क्या हो गए इनवैलिड, यानी अस्सी परसेंट क्या हुए वैलिड, यानी ये हो गया वैलिड वोट। इस वैलिड वोट का देखो ध्यान से, इस वैलिड वोट का एक को मिल रहा है साठ परसेंट, तो दूसरे को क्या मिलेगा, दूसरे को मिलेगा हंड्रेड माइनस साठ यानी चालीस परसेंट। अदर कैंडिडेट एक को मिला था, अदर वाले को कितना मिलेगा चालीस परसेंट, तो इसका चालीस ही परसेंट निकालना है। चालीस परसेंट कितना होता है टू बाई फाइव, हम निकाल देंगे, हमारा काम हो जाएगा। यानी अदर कैंडिडेट को कितना रिसीव होगा ये पता चल जाएगा अदर कैंडिडेट को। चलो ध्यान से देखो, हमारा काम हो जाएगा कैसे, देखो ध्यान से, पांच इंटू पांच पच्चीस, पच्चीस से पच्चीस छह के डेढ़ सौ, डेढ़ सौ यानी कितना हो गया, अब आएगा एक सौ पच्चीस, पच्चीस पांच एक सौ पच्चीस, यानी ये हो गया। अब सिक्स फिफ्टी इंटू चार इंटू टू आठ मल्टीप्लाई कर लोगे जीरो, आठ पाँच चालीस, अड़तालीस, अड़तालीस और चार बावन, यानी बावन सौ आ जाएगा। अदर को कितना वोट मिलेगा, बावन सौ votes. Option number C correct answer हो गया। तो इस तरह से हमने सेवन टू सेवेंटी क्वेश्चन तक कंप्लीट कर लिए। अगेन बता दूं आपको क्या करना है, वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक कर दिया करो, दूसरा, हेल्प मिलता है तो जितना ज्यादा से ज्यादा हो सके शेयर करो, जितना चैनल ग्रो होगा उतनी ही जल्दी मैं इस बुक को कंप्लीट कराऊंगा। तीसरा, मैंने आपके डिमांड पे अब देखो Pdf Notes भी प्रोवाइड करना शुरू कर दिया। तो Pdf Notes के लिए क्या करोगे, telegram channel की जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट्स बॉक्स में भी मिल जाएगी, वहां से आप ज्वाइन कर लोगे तो Pdf Notes भी मिल जाएगा। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में percentage के नेक्स्ट क्वेश्चन से देखेंगे। Thank you, bye bye.